तो आज हम लोग बात करेंगे tenses के बारे में। टेंस का हिंदी में मतलब काल होता है। हिंदी को हम लोग छोड़ते हैं क्योंकि इतनी हिंदी आप लोग ना ही समझेंगे और ना ही उसका इस्तेमाल कहीं पर किया जाता है। बट इस क्लास को या इस चीज़ को समझने से पहले मैं इतना ज़रूर बता दूँ कि बहुत कम लोग, मैं अपनी लाइफ में चालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों को English बोलना सिखा चुका हूँ और ये सारे स्टूडेंट्स अच्छे, उन्होंने पढ़ाई भी कर रखी थी, एजुकेशन में उनके पास बहुत बड़ी डिग्रीज भी हैं, डिप्लोमा भी हैं। हालांकि मेरे पास ऐसे कई स्टूडेंट्स जो इन्होंने एमए English लिटरेचर में किया है, इसके बावजूद भी उनको पूरे tenses की नॉलेज प्रॉपर नहीं होती थी। बहुत सारे स्कूल्स में तो ऐसा भी किया जाता है कि पूरे tenses प्रॉपर नहीं सिखाए जाते हैं, और बल्कि मैं कहूँ कि tenses को सीखने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये सोचते हैं कि tenses के बिना English नहीं आएगी तो आप गलत सोचते हैं। tenses का English से कोई लेना नहीं है। Let me correct the mic. Tenses का English से एक्चुअली कोई लेना नहीं है। ये पहले के ज़माने के हिसाब से ठीक थे जब इसकी ज़रूरत थी, अब इसकी इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है, अब लोग इतना इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो हम लोग भी tenses को समझेंगे ज़रूर, पर मैं इसलिए सिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि tenses को उनको सीखना ज़रूरी है, उनको tenses समझ में आने चाहिए, just for that purpose. Now when you talk about the tense, tense is the correct form of verb which is used according to the time. यानी अगर आप देखें तो tenses का मतलब टाइम है, दैट्स इट। टाइम क्या होता है? टाइम भी तीन प्रकार का होता है, present, past and future. Tense भी तीन प्रकार के हैं, present, past and future. Now let's talk about the definition. According to A.S. Hornby, the word tense stands for a verb form a, form a series of verb forms used to express a time relation. तो हम लोग ये जो टेंस हैं एक्चुअली में उनके हिसाब से ए एस हॉर्नबी ने जो कहा कि जो टेंस जो वर्ड है उसका मतलब वर्ब फॉर्म से है जिसका रिलेशन सीधे सीधे डायरेक्ट टाइम से है। तो अगर आप ये देखें तो टेंस का मतलब ही टाइम है, टेंस का मतलब ही टाइम है। So when we learn tenses, we need to understand the time as well. Native speakers of the English language may not have good knowledge of tenses. Please listen to me very carefully. जो English लैंग्वेज के native speakers हैं, जहाँ पर English बोली जाती है, अगर आप उनसे पूछें, जैसे मान लीजिए आपने सौ लोगों से पूछा, आप इंग्लैंड गए और आपने अमेरिका गए, आपने वहाँ पर सौ लोगों से पूछा how many of them know tenses, आपको सौ में से शायद ही एक व्यक्ति मिले जिसको पूरे tenses के नॉलेज अच्छी तरह हो, पर इसके बावजूद भी वो English बोल सकते हैं। तो ये बात तो फैक्ट है कि आप लोगों को English बोलने सीखने के लिए tenses की जरूरत नहीं है, पर tenses are still important for some people, specially for exams. तो हम लोग tenses को अच्छी तरह समझें, and if they can speak fluent English and communicate effectively without tenses, you can also do that. I will help you with tenses, but don't become obsessed with it. मैं tenses जरूर सिखाऊंगा, पर tenses के obsessed ना बने, दीवाने ना बने, tenses के पीछे ना जाएं।
Uh, be like those native speakers and speak naturally. You should speak natural, so naturally. So to speak naturally, you do not require tenses, as I have said. Tenses are those where a doer or subject does some work. Tenses का actual मतलब क्या है? जहां पर एक doer, जहां पर एक doer कोई काम करता है, एक subject कोई काम करता है, तब tenses का इस्तेमाल होता है, वरना tenses का इस्तेमाल नहीं होता है। Tenses का इस्तेमाल वरना किसी भी कंडीशन में नहीं होता है। अब सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करते हैं। हिंदी में सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसा होता है? हिंदी के सेंटेंस स्ट्रक्चर की मैं बात कर रहा हूँ। उसमें आता है सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर आता है ऑब्जेक्ट और फिर आता है वर्ब। जैसे मैं एक सेंटेंस आपको बताता हूँ, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, मैं क्रिकेट खेलता हूँ। अब इसमें मैं कौन है? सब्जेक्ट यानी डूअर। क्रिकेट क्या है? ऑब्जेक्ट, चीज का नाम। और खेलना क्या हुआ? वर्ब या एक्शन, वर्ब है या इसको एक्शन कहें। और English के सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करें तो क्या होता है? I play cricket. अब इसको ध्यान से सुनिएगा, I play cricket, इसमें डूअर कौन है? आई। सब्जेक्ट कौन है? आई। और एक्शन क्या है? प्ले। और क्रिकेट क्या है? ऑब्जेक्ट। तो देखिए हिंदी में सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या चला था? Subject plus object plus verb. और English में, अ, अ, यहां पर थोड़ा सा चेंज हो गया, यहां पर वर्ब ऑब्जेक्ट से पहले आ गया और बना सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। तो ये बात मैंने उन लोगों के लिए बताई है जिन लोगों को ये लगता है कि हम ट्रांसलेट करके English बोल सकते हैं। इसलिए कभी कहा जाता है ट्रांसलेट करके कभी भी English नहीं बोली जाती। जस्ट, अ, हम लोग English बोलते हैं समझ कर, फील करके, समझ कर, पर कभी भी ट्रांसलेट करके English नहीं बोलते, क्योंकि अगर आप ट्रांसलेट करके English बोलेंगे तो आपका भी यही हाल होगा कि उसमें सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब की जगह English में भी आप सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब कर देंगे, जबकि सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट वहां पर रूल होता है। That's why I do not like to translate any of the sentences in English. And we are not going to learn as we learn in our school days. देखिए हम tenses को उस तरीके से नहीं सीखने वाले हैं जैसे हम स्कूल डेज में हम लोगों को सिखाया जाता है अक्सर। तो हम लोग <clears throat> बहुत सिंपल वे में सीखेंगे। इसको लास्ट तक आप ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। Just listen to it very carefully. Then you will be able to understand tenses effectively and properly. Then you will not have any problem in understanding any of the tenses if you listen to me very carefully. ये हमें सबको पता है कि tenses के तीन प्रकार होते हैं, present tense, past tense and future tense. Present, past and future. हर tense में चार प्रकार के tense होते हैं, यानी present tense भी चार प्रकार का होता है, past tense भी चार प्रकार का होता है और future tense भी चार प्रकार का होता है। Present indefinite, present continuous, present perfect and present perfect continuous. Same जो indefinite, continuous, perfect and perfect continuous, ये आपको पास्ट के साथ भी जोड़ना है और फ्यूचर के साथ भी जोड़ना है, यानी past indefinite, Past continuous, past perfect, past perfect continuous, future indefinite, future continuous, future perfect and future perfect continuous. तो अब आप इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा कि स्कूल डेज में अक्सर लोगों को ये बता दिया जाता है कि फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का यूज नहीं होता, इस्तेमाल नहीं होता। लोग हमेशा फ्यूचर इंडेफिनिट और फ्यूचर कंटिन्यूस में भी डिफरेंशिएट नहीं कर पाते, उसको एक ही समझते हैं। अक्सर लोग पास्ट इंडेफिनिट और प्रेजेंट परफेक्ट में भी कंफ्यूज्ड होते हैं, बैफल्ड होते हैं। तो अगर आप मुझे ध्यान से सुनेंगे इस वीडियो में तो आप ये समझ पाएंगे कि इसमें डिफरेंस क्या-क्या है, इसका इस्तेमाल प्रॉपर वे में और करेक्टली कैसे किया जा सकता है। करेक्टली इस वीडियो को ध्यान से सुनिए क्योंकि इसमें एक एक चीज करेक्ट आपको बताई गई, एक एक चीज आपको वो बताई गई है जो मैंने बहुत सालों से समझी है, जो अक्सर लोग गलत पढ़ाते हैं और गलत पढ़ते हैं। अगर आप बुक्स में पढ़ेंगे तो हाफ नॉलेज होती है और half knowledge is always dangerous. तो हम लोग हाफ नॉलेज को नहीं सीखते। आज मैं आपको पूरी नॉलेज देने वाला हूं इस वीडियो में, पर लास्ट तक सुनना पड़ेगा, then only you will be able to get the things what I am going to talk about. सबसे हम पहले बात करते हैं present indefinite tense की। हिंदी में मैं नहीं बताऊंगा, वैसे तो बहुत सिंपल है, हमें पता है कि कोई भी काम आप करते हैं आपके प्रेजेंट में शामिल है, पास्ट में भी किया है और फ्यूचर में भी करेंगे। तो हम लोग present indefinite tense का इस्तेमाल करते हैं। और जब आप present indefinite tense के सेंटेंस स्ट्रक्चर बनाएंगे तो आपको पता है सब्जेक्ट के बाद यानी डूअर के बाद आप वर्ब लगाते हैं। जैसे मैं जाता हूं आई गो, मैं क्रिकेट खेलता हूं I play cricket, बच्चे रोते हैं चिल्ड्रन वीप, चिल्ड्रन वीप। अब जब आप इसमें नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो children do not weep, I do not weep. अगर थर्ड पर्सन के बारे में बात करें, थर्ड पर्सन कौन? जो आप और मैं शामिल नहीं है, यानी ही, she, it. और सिंगुलर है थर्ड पर्सन तो आप डज लगाएंगे, प्लूरल है तो आप दे do not लगाएंगे, तो वर्ड not लगाया जाएगा डू के बाद। जैसे children not weep, I do not weep, he does not weep, she does not weep. जब इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं, do you weep, do children weep, do you play, does he play. जब आप इंटेरोगेटिव नेगेटिव sentences बनाते हैं तो doesn't he play, don't you play. तो देखिए अब आपको मैं सिर्फ और सिर्फ अफर्मेटिव sentenses के बारे में बताऊंगा, बाकी आप नेगेटिव sentenses अपने आप बनाएगा। नेगेटिव सेंटेंस को बनाने का बहुत सिंपल तरीका होता है कि जो नॉट होता है वो हमेशा टाइम वर्ड के बाद आता है। सिर्फ दो जगह पर पास्ट इंडेफिनिट और प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपको टाइम वर्ड ये नहीं दिखाई देता जब आप पॉजिटिव sentenses बोलते हैं, do, does and did.
इसके अलावा आपको हर जगह पर हेल्पिंग वर्ब दिखाई देगा। हेल्पिंग वर्ब आपको पता है, do, does, did, should, can, may, might, must, ये सारे हेल्पिंग वर्ब्स कहलाते हैं। ये is, am, are, was, were, ये हेल्पिंग वर्ब्स कहलाते हैं। हैज, हैव, जितने भी हैं, will, shall, should, ये सब हेल्पिंग वर्ब्स हैं और इनके बाद नॉट आता है जब भी हम लोग नेगेटिव sentences बनाते हैं। हालांकि कुछ मॉडल्स हैं जिनके बारे में डिस्कस किया, वो tenses में काम नहीं आएंगे, बट फिर भी इसके अलावा जितनी भी चीज़ें हैं आप लोगों को ये समझनी पड़ेगी। सो, मैं सिर्फ अफर्मेटिव sentences की बात करूंगा। नेगेटिव, इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाना बहुत आसान है। आपको जो हेल्पिंग वर्ब है उसको सब्जेक्ट से पहले लगा देना है, यानी जो टाइम वर्ड है, जो हेल्पिंग वर्ब है, उसको आप डूअर से यानी सब्जेक्ट से पहले, डूअर और सब्जेक्ट कौन, आई, यू, ही, शी, ये सारे डूअर्स हैं, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, इन सबसे आपको पहले लगाना पड़ेगा। बस इतना सा आप लोगों को काम करना है। तो सबसे पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात, जहां पर आप ये बोलते हैं बच्चे रोते हैं, चिल्ड्रन वीप, चिल्ड्रन वीप। एक बच्चा होता तो a child weeps, a child weeps, क्योंकि आप सिंगल की बात करें, थर्ड पर्सन है, एक से ज्यादा है तो आपने कहा children weep, I weep, he weeps, he weeps. जब आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात करेंगे, कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस, कुछ लोग इसको कंटिन्यूअस बोलते हैं, कुछ लोग कॉन्टिन्यूअस बोलते हैं, बट इसके अलावा कुछ मत बोलेगा, इसको कॉन्टिन्यूज मत बोलेगा। Uh, कुछ I have heard so many people saying continuous, कुछ लोग कहते हैं कंटिन्यूज, तो इसको बोला जाता है कंटिन्यूअस, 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 कॉन्टिन्यूअस, या तो बोले कॉन्टिन्यूअस या बोले कंटिन्यूअस। जब आप present indefinite tense की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर कोई हेल्पिंग वर्ब पॉजिटिव सेंटेंस में नहीं दिखाई देगा। जैसा मैंने आपको बताया, सिर्फ पास्ट इंडेफिनिट और प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपको हेल्पिंग वर्ब नहीं दिखाई देते हैं, बाकी जगह पर आपको सारे हेल्पिंग वर्ब दिखाई देंगे। जब आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात करेंगे तो सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब और उसके बाद आपको वर्ब में आईएनजी लगाना पड़ेगा। अ, बोलते वक्त आपको ये ध्यान रखना है, आईएनजी में ग की साउंड नहीं आती है। लिखते वक्त जरूर आईएनजी दिखाई देगा, पर बोलते वक्त आपको ग की साउंड नहीं लगाती। जैसे इस वक्त मैं रो रहा हूँ, आई एम वीपिंग, मैं जा रहा हूँ, आई एम गोइंग, मैं खेल रहा हूँ, आई एम प्लेइंग। अब नेगेटिव बनाएंगे, आई एम नॉट प्लेइंग। अब आपको इतना ध्यान रखना है, आई के साथ जहां एम लगता है वहां पर यू के साथ आ और ही के साथ इज और शी के साथ भी इज लगेगा, दे के साथ लगेगा तो आर, क्योंकि प्लूरल है। और जब आप नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे, I am not going. Interrogative sentence बनाएंगे यानी क्वेश्चन पूछेंगे, आर यू गोइंग, भाई यू के साथ आर लगता है इसलिए आर यू गोइंग। और इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनेंगे, आंट यू गोइंग या are you not going, aren't you going या आर यू नॉट गोइंग। तो ये इंटेरोगेटिव नेगेटिव हो गया। तो आप लोग समझ गए। अब मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ अफर्मेटिव sentences की, यानी बेस जो है सेंटेंस का, सिर्फ उनके बारे में बात करूंगा। बाकी sentences आप अपने दिमाग से स्व विवेक से बना सकते हैं, क्योंकि आपको उसको सीखने की जरूरत नहीं है, that you understand very well.
बट आप लोगों को ये समझने की ज़रूरत है कि tenses को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं। अगर आपको अफर्मेटिव सेंटेंसेस आ गए, आपको सिंपल सेंटेंसेस आ गए, तो आपको फिर आपको बोलने की कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और देखिए, tenses को समझने से ज़्यादा ये भी इंपॉर्टेंट है कि tenses को कहाँ यूज़ किया जाता है, उस सेंटेंस को आप कहाँ यूज़ करते हैं, किस सिचुएशन में यूज़ करते हैं, उसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। जैसे हम लोग बात करते हैं present perfect tense की, कोई भी काम आपने किया, मैं आपको वो तरीके से नहीं बताऊंगा कि चक, चुका हूं, चुके हूं, चुकी हूं आएगा तो present perfect tense लगेगा। अगर आपने ऐसा करने की कोशिश की ना तो आपका स्पोकन कभी ठीक होगा ना आपका रिटन कभी ठीक होगा। कोई भी आपने काम किया पास्ट में, listen to me very carefully, कोई भी काम आपने पास्ट काम किया पास्ट में और इसका इफेक्ट, उसका जो असर है वो अभी तक अभी तक बाकी है, तो वो present indefinite tense कहलाता है। जैसे मैंने चाय पी और चाय पीने का अभी तक असर बाकी है, आई हैव टेकन टी। इसमें क्या करना है, आई के साथ लगाना है आपको हैव। यहां पर जो हेल्पिंग वर्ब आएगा वो है हैव। थर्ड पर्सन की बात करेंगे तो हैज, और हैव और हैज जहां पर भी आपको दिखाई देते हैं वहां पर वर्ब की यानी एक्शन की थर्ड फॉर्म आती है। तो इसलिए बोला I have taken tea, I have taken tea. So present perfect tense का सेंस क्या हुआ, पास्ट में किया, इफेक्ट लेफ्ट है, पास्ट में किया, असर बाकी है, तो अब आप आई हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे। इफेक्ट लेफ्ट होना बाकी है तभी आएगा, वरना वो पास्ट इंडेफिनिट में कन्वर्ट हो जाता है। अगर जो भी काम आपने पास्ट में किया और उसका इफेक्ट लेफ्ट नहीं है, इफेक्ट लेफ्ट यानी उसका समय बाकी नहीं है, इफेक्ट बाकी नहीं है, तो वो पास्ट इंडेफिनिट में फिर कन्वर्ट हो जाएगा। This is the basic difference between past indefinite and present perfect tense. This is the basic difference, और ये आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। This you have to be very very careful about it. So the teacher has taught us a lesson. The teacher has taught us a lesson. So teacher ने एक लेसन पढ़ाया जिसका असर अभी तक बाकी है, वो लेसन अभी तक आपको याद है, वो चीज आपको याद है जब आपको, जब वो समय याद है जब आपको वो टीचर ने लेसन पढ़ाया था। अगर आपको वो याद नहीं है तो फिर वो पास्ट इंडेफिनिट में कन्वर्ट होगा, वो हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। अब हम बात करते हैं present perfect continuous tense की। Present perfect continuous tense की। कोई भी काम आप लंबे समय से कर रहे हैं तो आई हैव बीन के बाद आप वर्ब में आईएनजी लगा देते हैं। I have been, B double N been, और उसके बाद वर्ब में आईएनजी। उसके बाद आता है सिंस और फॉर। सिंस और फॉर। अब आप इसको ध्यान दीजिए, पहले तो इसको समझिए कि present continuous tense और present perfect continuous tense में डिफरेंस क्या होता है। देखिए, अगर मैं इस वक्त बैठा हुआ हूं तो मैं बोलता हूं आई एम सिटिंग, पर जैसे ही अगर इसमें मैं टाइम ऐड करूंगा, मैं कब से बैठा हुआ हूं, तो ये टाइम ऐड करते मैं कभी नहीं बोल सकता I am sitting for two minutes. ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। लोग ये तो रट लेते हैं कि ये present perfect continuous tense है, पर ये नहीं समझते कि आप कभी भी I am sitting for two minutes नहीं बोल सकते हैं। आपको अगर आपने टाइम ऐड कर दिया कि कब से आप बैठे हुए हैं, तो ये present perfect continuous tense में कन्वर्ट हो जाएगा। और फिर बोला था I have been sitting for two minutes.
बचपन में लोगों को कई बार इस तरीके से सिखा दिया गया कि कोई भी काम लंबे समय से चल रहा है, I have been के बाद वर्ब में आईएनजी लगा दीजिए, यानी present perfect continuous tense हो गया। और एक्चुअली में इसका लंबे समय से कोई लेना देना नहीं है। वो तो अगर आप समय नहीं बताना चाहते, आप ये बताते हैं मैं लंबे समय से कर रहा हूं, और लंबे समय भी एक समय है, तो इसलिए बोला I have been doing it for long. बस आपको ये ध्यान रखना है, फॉर लॉन्ग की जगह आप चाहें तो बोल सकते हैं for a long time, for a long time, यानी अगर टाइम आएगा तो यहां पर अ लगाना पड़ेगा बीच में, अगर टाइम नहीं आता तो फॉर लॉन्ग। जैसे I have been sitting here for long, I have been waiting for you for long, I have been waiting for you for a long time. वैसे एक्चुअली में इसका रूल ये है कि प्रेजेंट कंटिन्यूस में और present perfect continuous में बस इतना सा डिफरेंस है कि कोई भी काम अगर आप किस समय से कर रहे हैं, कर लिया है और कर रहे हैं, और वो समय इंक्लूड करना चाहते हैं। अगर आपने मान लीजिए ये सेंटेंस बोला I have been sitting here, then it is absolutely wrong, ये गलत है। आप कभी भी I have been sitting here नहीं बोल सकते जब तक आप इसमें समय ऐड ना करें। फिर तो आपको ये बोलना पड़ेगा I am sitting here, वरना तो फिर present continuous tense की जरूरत ही क्या थी। और अगर आपने I have been sitting here बोला तो इसका बाय डिफॉल्ट लोग मीनिंग नहीं निकालेंगे कि आप लंबे समय से कर रहे हैं। हालांकि लोग, अ, जब grammar की बात नहीं करते, लोग स्पोकन की बात करते हैं, तो I have been sitting here का मतलब ही एक्चुअली मैं लंबे समय से निकाल देते हैं, तो उसमें ऐड करें या ना करें। पर since you are talking about grammar, grammatical sentence की बात कर रहे हैं, तो आपको फॉर या सिंस तो लगाना ही पड़ेगा। अब आती है प्रॉब्लम कि फॉर और सिंस लगते कहाँ हैं। लोग हमेशा निश्चित और अनिश्चित समय की बात करते हैं। देखिए, इसका निश्चितता से और अनिश्चितता से कोई लेना देना नहीं है। कोई भी काम आपने शुरू किया, वो आपके पास गिवन टाइम दे रखा है, वो टाइम दे रखा है, वो जब आपने काम शुरू किया यानी स्टार्टिंग पॉइंट दे रखा है सिंस, और जब आपने शुरू किया और अब तक जो बीच का समय है वो कहलाता है फॉर, वो पीरियड ऑफ टाइम, और उसके लिए हमेशा यूज किया जाता है फॉर। जैसे मैं पांच मिनट से बैठा हुआ हूं, अब मान लीजिए इलेवन फिफ्टी फाइव हो रहे हैं, please listen to me, it is eleven fifty five और मैं पांच मिनट से बैठा हुआ हूं। अगर आप इलेवन फिफ्टी बोलते हैं, क्योंकि अब आपके पास वो स्टार्टिंग टाइम हो गया, पर इलेवन फिफ्टी से लेकर इलेवन फिफ्टी टाइम तक कितना टाइम हो गया, फाइव मिनट्स, तो वो बीच का समय हो गया, वो पीरियड ऑफ टाइम हो गया। तो आप ये बोलेंगे I have been sitting here since eleven fifty, और अगर पांच मिनट बताते हैं तो I have been sitting here for five minutes. कुछ जगह पर आपको रटना पड़ेगा, जैसे जहां पर भी लास्ट आएगा वहां पर सिंस लगेगा, since last night, since last night.
और जहां पर भी द पास्ट आएगा वहां पर फॉर लगाना है। For the past four years, for the past ten years, for the past ten minutes. तो जहां पर भी द पास्ट आए वहां पर फॉर लगाइए, जहां पर लास्ट आए वहां पर सिंस लगाइए। जहां पर भी लास्ट आए आप फॉर लास्ट नहीं बोल सकते हैं, सिंस लास्ट बोलना पड़ेगा। और जैसे अगर मैं सुबह से यहां बैठा हुआ तो I have been sitting here since morning, I have been sitting here since morning. यहां पर सिंस क्यों लगा? क्योंकि मॉर्निंग आपके पास स्टार्टिंग टाइम है, मॉर्निंग से लेकर अब तक कितना समय हो गया, दस घंटे हो गए, तो I have been sitting here for ten hours, आपको फॉर लगाना पड़ेगा। Negative sentence, I have not been sitting here, बस आपने क्या किया, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा दिया। कंफर्म करेंगे तो have you been sitting here. अगर इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस पूछेंगे तो haven't you been sitting here for ten hours, haven't you been sitting here for ten hours. तो आप लोग बस इतना सा ही ध्यान रखना है, you have to be careful about this thing only. So I hope you must have understood this present tense, ये समझ गए होंगे clearly. I go, present indefinite. I am going, present continuous. I have been और I have gone, present perfect, and I have been going for long, present perfect continuous. Now let's talk about past indefinite. Past indefinite. Past indefinite का मतलब जो भी काम पास्ट में किया और उसका इफेक्ट लेफ्ट नहीं है, जो भी काम आपने पास्ट में किया और उसका इफेक्ट लेफ्ट नहीं है, यानी कोई असर बाकी नहीं है, अब है भी तो आप बताना नहीं चाहते, तो इसमें आप करते क्या, व्यक्ति के नाम के बाद यानी सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा देते हैं, वर्ब की second form. I went, I played cricket, I wept, I saw a movie. तो आई की जगह, अब इसमें आपको ध्यान रखना है, जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है कि थर्ड पर्सन के बारे में बताते हैं सिंगुलर, तब आप थर्ड पर्सन के बाद वर्ब में एस या ई एस लगाते हैं, ज की आवाज आती है। अपने लिए बताते हैं तो आपको ज की आवाज लगाने की जरूरत नहीं होती, लेकिन पास्ट इंडेफिनिट में ऐसा नहीं होगा। I went, you went, he went, she went, इसमें एस या ई एस नहीं लगाया जाएगा, एस या ई एस नहीं लगाया जाएगा। जैसे मैं पांच दिन पहले दिल्ली गया था, I went to Delhi five days ago, I went to Delhi five days ago. हालांकि ये ध्यान रखिए कभी बिफोर फाइव डेज नहीं बोला जाता, या तो बोलिए फाइव डेज अगो या बोलिए five days back, but before five days यहां पर नहीं बोला जाता, यहां पर बिफोर वर्ड का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। So I went to Delhi five days ago. यहां पर अगर पूछेंगे, इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे, तो यहां पर जो हेल्पिंग वर्ब है जो हमें दिखाई नहीं देता वो है डिड. प्रेजेंट इंडेफिनिट में जो दिखाई नहीं देते वो थे डू और डज, थर्ड पर्सन के साथ डज, सामने के साथ डू. पर पास्ट इंडेफिनिट में एक ही हमारे पास, अ, हेल्पिंग वर्ब होता है, वो है डिड.
और did is already a second form. English का रूल ये कहता है once a second form comes in a sentence, second time second form never comes in the sentence. अगर English में एक बार सेकंड फॉर्म आ जाए एक सेंटेंस की, पर्टिकुलर सेंटेंस के अंदर, तो दूसरी बार सेकंड फॉर्म नहीं आ सकती। आप दो थर्ड फॉर्म्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, दो फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर दो सेकंड फॉर्म्स का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। सो, अगर मैं ये बोलता हूँ आई वेंट टू दिल्ली, और अगर मुझसे कंफर्म करते हैं, पूछते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं, इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं, तो did you go to Delhi. यहां पर did you went to Delhi आप नहीं बोलेंगे। Did you go to Delhi 5 days ago? Did you wash the clothes? Did you see a movie? Did you read the newspaper? मना करेंगे तो आप डिड के बाद नॉट लगाते हैं। I did not read the newspaper. Interrogative negative बनाएंगे, didn't you read the newspaper या did you not read the newspaper. तो ये तो थे पास्ट इंडेफिनिट। अब हम लोग बात करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की। इसको आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। लोग अक्सर कहते हैं कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में होता क्या है, व्यक्ति के नाम के बाद यानी सब्जेक्ट के बाद वॉज या वर लगा दीजिए और उसके बाद वर्ब की, वर्ब में आईएनजी लगा दीजिए। पर मेरा मानना है ये अधूरा सेंटेंस है। कोई भी पास्ट कंटिन्यूअस टेंस व्हेन या वाइल वर्ड के इस्तेमाल के बिना नहीं बोला जा सकता है। पास्ट कंटिन्यूअस, मैं खाना खा रहा था, इसका एक्चुअली में क्या मतलब निकलेगा? मैं खाना खा रहा था, आप खाना खा रहे थे कब? कुछ तो हुआ होगा उस वक्त जब आप आए। मैं खाना खा रहा था, I was taking food when you came. मैं खाना खा रहा था जब आप, अ, खेल रहे थे, I was taking food while you were playing. अब व्हेन और वाइल यहां पर कहां लगाए जाते हैं? जब आप कंटिन्यूस वर्क की बात करते हैं तो वाइल यूज किया जाता है। जब आप कंटिन्यूस वर्क की बात नहीं करते हैं तो यहां पर आपको व्हेन लगाना होता है। So I was playing cricket when you came. I was playing cricket while you were watching TV. अब लोग क्या है, लोग ये समझते हैं कि हम लोग I was watching TV, I was playing cricket ऐसे बोल सकते हैं, ऐसे बोल नहीं सकते। वो तो तब होगा जैसे अगर मान लीजिए किसी ने पूछा कि आप क्या कर रहे थे जब मैं वहां था, तो what were you doing when I was there, और तब आप आंसर देते हैं और शॉर्ट में और बोलते हैं कि I was preparing food, I was preparing food. तो लोग एक्चुअली आपने शॉर्ट में क्यों दिया? क्योंकि उसको पता है कि आप किस वक्त की बात कर रहे हैं।
अदरवाइज आपको व्हेन या वाइल लगाना पड़ेगा अपने सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए। ये बात आप लोगों को कोई नहीं बताते। ये जो चीजें हैं ना, ये इंपॉर्टेंट है और इसी से आपकी English एक्चुअली इफेक्टिव बनती है, वरना तो आपकी अधूरी है और ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब आप बात करते हैं हम लोग पास्ट परफेक्ट टेंस की। <laughs> अब पास्ट परफेक्ट टेंस में भी लोग ये हिंदी में बोल रहे चुका था, चुकी थी, चुके थे, कुछ इसी तरीके से, आपको नहीं ध्यान रखना। देखिए पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट परफेक्ट टेंस में डिफरेंस क्या होता है। पास्ट इंडेफिनिट में काम एक किया पास्ट में, पास्ट परफेक्ट टेंस में आपने दो काम किए और उसमें एक काम पहले हुआ और एक बाद में। तो जो पहले हुआ उसके लिए हैड और थर्ड फॉर्म लगाई जाती है वर्ब की, क्योंकि पास्ट परफेक्ट टेंस में सब्जेक्ट के बाद हैड आता है और हैड के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, और उसके बाद जो दूसरा वाला काम हुआ है उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म यानी वो पास्ट इंडेफिनिट बनाया जाएगा। पर कभी भी पास्ट परफेक्ट टेंस सिंगली नहीं बोला जा सकता है। Come on, listen to me very carefully. Past perfect tense single sentence के रूप में कभी भी नहीं बोला जा सकता है। अगर आपको सिंगल सेंटेंस बोलना है तो ज्यादा अच्छा है कि आप पास्ट इंडेफिनिट बोलिए, दैट्स बेटर, वरना ये गलत हो जाएगा। अगर मैंने बोला आई हैड टेकन टी, या अगर मैंने बोला I had seen a movie, तो क्या आपको लगता है इस करेक्ट सेंटेंस करेक्ट है? दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग, आप कभी नहीं बोल सकते। आप पास्ट परफेक्ट टेंस का मतलब ही यही होता है कि जब दो काम आपने किए पास्ट में, एक काम पहले हुआ एक बाद में हुआ, तो जो पहले हुआ उसके लिए आप हैड और थर्ड फॉर्म लगाएँगे। I had seen a movie before you came, I had seen a movie before you came. अब इसको आप उल्टा भी कर सकते हैं, you came after I had seen a movie. बस आपको इतने सा और थोड़ा सा रटना पड़ेगा, पर आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, you came after I had seen a movie. देखिए अगर आपने अब इसको कैसे, क्यों ये आफ्टर बिफोर का क्यों गड़बड़ पाली गई, क्यों बनाया गया, वो इसलिए कई बार क्या होता है कि आप दो काम आपने पास्ट में किए, ये तो हमें समझ में आ गया। जब आप लोगों से बातचीत करते हैं तो आप या तो कई बार पहले वाला सेंटेंस जो पहले काम किया वो पहले बोल देते हैं, तो, तो फिर बहुत सिंपल है, I had seen a movie before you came. पर कई बार क्या होता है आप वो वाला सेंटेंस पहले बोल देते हैं जो बाद में हुआ, you came after I had seen a movie, आप आए थे मेरे मूवी देखने के बाद ही, तो you came after I had seen a movie, इसलिए यहां पर बिफोर और आफ्टर का डिफरेंस डाला गया। तो English में भी ऐसा ही तो होता है, the same thing happens. My mother washed my shirt, please listen to me very carefully, my mother washed my shirt after I had gone to school.
After. I had gone to school before, I had gone to school before my mother washed my shirt. अब इस पे कौन सा काम पहले हुआ? जो हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म है, बस सिंपल। आप वापस ध्यान दीजिएगा, इसको समझिएगा और आपको समझकर ही बोलना पड़ेगा, otherwise you will keep getting confused in this. कुछ भी नहीं है, it is very easy to understand. जब भी एक काम पास्ट में हुआ, सिर्फ एक काम पास्ट इंडेफिनिट, जब दो काम हुए एक पास्ट में और एक पहले और एक बाद में हुआ, कंपलसरी एक पहले और एक बाद में हुआ, तो आप हैड थर्ड फॉर्म, और अगर मान लीजिए दोनों एक साथ हुए फिर वाइल लगाकर बताया जाता है, फिर उसमें आप, अ, नहीं बताते I was, uh, playing cricket while you were playing, you, you were playing badminton, तो फिर तो आप वाइल लगाते हैं क्योंकि दोनों ही काम पास्ट में हुए लेकिन दोनों एक साथ हुए, वो इसी एक ही समय पर हुए, पर दोनों दो काम तो हुए पर एक ही समय पर नहीं हुए, एक पहले हुआ और एक बाद में हुआ। जो पहले हुआ उसमें हैड और थर्ड फॉर्म, जो बाद में हुआ उसमें वर्ब की सेकेंड फॉर्म, बाद वाले सेंटेंस में उसको पास्ट इंडेफिनिट करके बताया जाता है। आपको आफ्टर और बिफोर का ध्यान रखना है कि अगर आपने पहले वाला काम पहले बोला तो बिफोर लगाइए, आपने बाद वाला काम पहले बोल दिया तो आफ्टर लगाइए। अब हम बात करते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की। लोग कई बार ये सोचते हैं कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज ही नहीं है, बल्कि मैं कहूं कि बहुत यूज है, बहुत यूज है। अब कैसे यूज है, मैं आपको छोटी सी स्टोरी बताता हूं। मेरा फ्रेंड मेरे घर पे आया और मैं उससे नाराज हो गया। I got angry. He asked me why did you get angry और why are you angry at this time, because वो पास्ट की बात कर रहा हूं इसलिए why did you get angry. अब देखिए उस वक्त तो मैं उसको ये बताऊंगा आई हैव बीन, अब वो आ चुका है, please listen to me, he has already come. तो क्या मैं यहां पर बोल सकता हूं I have been waiting for you for half an hour? Please listen to me very carefully. क्या मैं उसको ये बोल सकता हूं I have been waiting for you for half an hour? नहीं बोल सकता हूं। मैं I have been waiting for you for half an hour तभी बोल सकता हूं जब मैं उससे फोन पर बात कर रहा हूं और मैं उससे कह रहा हूं why haven't you come yet, I have been waiting for you for half an hour, then it is correct. But क्योंकि अब तो आ ही गया तो अब मैं वेट तो कर ही नहीं रहा हूं, वेट तो मैं पास्ट में कर रहा था, कब से, आधे घंटे, पर वो पास्ट वाला काम तो खत्म। तो I had been waiting for you for half an hour. अब आप ये सोचिए ये सेंटेंस कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने यहां पर I have been waiting for you बोला तो इसका मतलब तो मैं अभी तक वेट कर रहा हूं, जबकि वो तो मेरे पास है, अब मैं वेट कहां कर रहा हूं उसका, वेट कहां कर रहा हूं।
मान लीजिए कोई व्यक्ति ये कहे कि कल जब मैं आपके पास आया था तो आप कितने टाइम हो गया था आपको पढ़ाई करते हुए? आ, मैं जब आप आए, व्हेन यू केम, अब इसको ध्यान से, व्हेन यू केम, मैं तब दो घंटे से पढ़ रहा था। I had been studying for two hours. आप वैसे यहाँ पर सेंटेंस क्या बनाते हैं, I was studying when you came, पर क्योंकि आपने इसमें टाइम ऐड कर दिया, ये वही चीज है जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस और present perfect continuous में हम लोग करते हैं, वही आपको यहाँ पर ध्यान देना है। पास्ट कंटिन्यूअस और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में क्या डिफरेंस है? जब आप टाइम ऐड करेंगे फिर आई वॉज, you were की जगह पर I had been, you had been, he had been, she had been कर देंगे और टाइम लगाना पड़ेगा। आप ग्यारह बजे आए, मैं दस बजे से आपका वेट कर रहा था। आप ग्यारह बजे आए, when you came at eleven last yesterday, please understand this thing, you came at eleven yesterday, पर मैं आपका दस बजे से वेट कर रहा था। I had been waiting for you since ten, I had been waiting for you since ten when you came. So आप या before you came. So I hope you must have understood now. I had been waiting for you since ten before you came. Yeah, I had been waiting for you for an hour before you came. So I hope you must have understood this, but it is very important. Please understand, it is very important. लोग इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल नहीं करते। आपको बहुत जगह यूज करना पड़ेगा ये, बहुत जगह। कोई भी काम आप पास्ट में शुरू किया, आपने पास्ट में ही खत्म कर दिया, पर वो काम जारी था पास्ट में और किसी समय की पर्टिकुलर समय के लिए जारी था, तो वो समय जब बताते हैं तब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपने नहीं किया तो it will be a wrong sentence, it will be a wrong sentence. चलिए अब बात करते हैं future tense के बारे में। तो I hope you must have understood present tense, past tense, future tense. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। future tense में अक्सर लोग फ्यूचर परफेक्ट टेंस को और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को निग्लेक्ट करते हैं, पढ़ाते ही नहीं है बहुत सी जगह पर। पर आज जब आप मुझे ध्यान से सुनेंगे तब आपको ये मालूम होगा कि इन tenses का इस्तेमाल english में कितना ज्यादा होता है और लोग कितनी गलतियां करते हैं। है बारीक गलती, पर जब आप grammar सीख ही रहे हैं, जब आप english सीख रहे हैं, जब आपको करेक्ट english बोलना सीखना ही है, तो आप करेक्ट बोलिए ना जहां इनकी जरूरत है। फ्यूचर में मैं कोई भी काम करूंगा तो हमेशा आई विल के बाद, आई विल के बाद हमेशा एक्शन लगाया जाता है, यानी वर्ब लगाया जाता है, ये हमें पता है, दिस वी नो।
जैसे मैं जाऊंगा I will go. पहले क्या होता था पुराने जमाने में, आई और वी के साथ शैल लगाया जाता था, आई और वी के साथ शैल लगाया जाता था। बाकी सब जितने भी व्यक्ति होते थे, पर्सन्स होते थे, सब्जेक्ट होते थे, डूअर होते थे, उसके साथ हम लोग हमेशा विल लगाते थे। लेकिन बहुत सालों पहले ये रूल चेंज कर दिया गया, शैल हटा दिया गया, हर व्यक्ति के साथ सिर्फ विल यूज किया जाने लगा। फ्यूचर यानी इस मोमेंट के बाद, इस क्षण के बाद आप कोई भी काम करेंगे वो फ्यूचर में काउंट होता है। जैसे students will play football, students will play football, पूछेंगे will students play football, मना करेंगे students will not play football. अब मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लग रहा है, अब आप समझ सकते हैं। वॉन्ट, अब विल नॉट को मिलाकर जरूर आपको ध्यान रखना है इसकी प्रोनाउंसिएशन पर। विल नॉट को मिलाकर वॉन्ट बोला जाता है। स्पेलिंग जरूर W O N apostrophe T होती है, पर बोलते हैं इसको वॉन्ट। तो वॉन्ट स्टूडेंट्स प्ले फुटबॉल या will students not play football. अब हम बात करते हैं फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस की। फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल कब कहाँ होता है? लोग क्या करते हैं, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस और फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस को एक ही मान लेते हैं। I will be going, I will go, उनके हिसाब से इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। उनको ये लगता है कि आई विल गो और आई विल बी गोइंग एक, एक जैसे हैं, पर अगर ये एक जैसे होते तो फिर फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस को बनाया ही क्यों गया? Why it was made? It was created for a purpose. And मैं अब आपको बताऊंगा what is that purpose. कोई भी काम आप फ्यूचर में शुरू करेंगे और लगातार करते रहेंगे, जब आपको इस तरह की कोई फीलिंग देनी हो, कोई भी काम आप फ्यूचर में शुरू करेंगे और करते रहेंगे तो बोला था I will be doing it. जैसे डॉक्टर ने आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब की और आप ये कहते हैं मैं उसको रेगुलरली मेडिसिन खाऊंगा, तो I will be taking medicine regularly. अब आप यहां पर I will take medicine regularly नहीं बोल सकते। या आपको कोई सजेस्ट करता है यू शुड वर्क आउट, व्यायाम करना, एक्सरसाइज करना, वर्कआउट, और कोई आपको सजेस्ट करता है यू शुड वर्क आउट और आप उसको कहते हैं आई विल वर्क आउट, तो इसका मतलब मैं एक ही बार वर्कआउट करूंगा या कुछ समय के लिए वर्कआउट करूंगा, करूंगा तो फ्यूचर में। पर अगर मैं ये कहता हूं कि अब मैं रेगुलरली करूंगा, वर्क, वर्कआउट करता रहूंगा, फ्यूचर में कोई भी काम आप करते रहेंगे, तब बोला था आई विल बी। तो फिर आप लोगों को ये बताते हैं I will be working out, I will be working out, she will be studying from 3 P M, यानी वो तीन पी, तीन पी एम से पढ़ना शुरू करेगी और लगातार पढ़ती रहेगी। कब तक पढ़ेगी दैट इज नॉट फाइनल, पर पढ़ती रहेगी। एक चीज का आपको ध्यान रखने का, फ्रॉम वर्ड कभी भी पास्ट में यूज नहीं होता। पास्ट के लिए सिंस और फॉर यूज किए जाते हैं, फ्यूचर में हमेशा फ्रॉम यूज किया जाता है।
So she will be studying from 3 P M. अब बात करते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस की। <laughs> अब आप लोगों को लगता है कि फ्यूचर परफेक्ट टेंस के इंग्लिश में कोई जरूरत ही नहीं है, जबकि बहुत ज्यादा जरूरत है। जब भी आप फ्यूचर में दो काम करेंगे, पास्ट परफेक्ट टेंस का क्या था, जब आप पास्ट में दो काम करेंगे, और फ्यूचर परफेक्ट टेंस का मतलब जब आप फ्यूचर में दो काम करेंगे तो जो काम पहले होगा उसमें आई विल हैव और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई जाएगी। जैसे आपके आने से पहले मैं सारा रूम साफ कर दूंगा। सी, अगर मैं ये बताता हूं मैं सारा रूम साफ कर दूंगा तो, तो मैं ये बोलूंगा I will clean the room, I will clean the room. But अगर मैं ये बताता हूं कि आपके आने से पहले मैं रूम साफ कर दूंगा तो I will have cleaned the room before you come. I will have cleaned the room before you come. ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। This is the most important thing. यानी जब भी दो काम आप फ्यूचर में करेंगे, मेरे रिजल्ट डिक्लेयर होने से पहले तो मैं चैप्टर, अ, पूरी बुक खत्म कर दूंगा, पूरी बुक पढ़ लूंगा। I will have studied the book before the result is declared. तो आप क्या कर रहे हैं कि जब भी दो काम आप फ्यूचर में कर रहे हैं तो आप यहां पर आई विल हैव लगाएंगे, बट आपको ये ध्यान रखना होगा बिफोर के बाद यहां पर आप विल वापस नहीं लगा सकते हैं। आपको यहां पर प्रेजेंट इंडेफिनिट में यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही बतानी पड़ेगी। मम्मी के जागने से पहले तो मैं वापस ही आ जाऊंगा, आप ये बोलते हैं, कई बार बोलना भी पड़ेगा आपको ये सेंटेंस। तो आपको क्या लगता है आप ये बोल सकते हैं I will come before my, before my mother wakes up? It is wrong, it is wrong, it is absolutely wrong. You should not speak this. I will have come before my mother wakes up. I will have returned before my mother wakes up. Wakes up. I hope you understand this very well. अब बात करते हैं फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस, uh, टेंस की। पहली बात, ये इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? जब आप, uh, समय लगाएं, यानी मैं आपका वेट भी करूंगा और, uh, कुछ समय आप बताएं, जैसे आपके आने से पहले मैं आपका दो घंटे से वेट कर रहा हूंगा। I will have been waiting for you for two hours before you come. I will have been waiting for you for two hours before you come. आप कई बार ये होता है ना, आप बोलते हैं कि यार आप तो आओगे नौ बजे, मुझे दो घंटे वेट कर रहा हूंगा आपका, दो घंटे, क्योंकि आप आओगे नौ बजे, मैं सात बजे पहुंच जाऊंगा, तो I will have been waiting for you for two hours. I will have been waiting for you for two hours.
She will have been preparing food for two hours by seven P M. यानी सात बजे तक वो, अगर आप बात करो सात बजे की, तो दो घंटे तक तो वो खाना ही बना रही होंगी। तो वहाँ पर हम लोग यहाँ फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज करते हैं। और ये ध्यान रखिएगा, specifically past perfect continuous, future perfect and future perfect continuous. अगर कोई कहता है कि इनका इस्तेमाल बहुत कम होता है, आप सेंटेंसेस पर अब ध्यान दीजिएगा, गौर फरमाना शुरू कीजिएगा, आपको ये पता लगेगा कि इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। तो ये थे सारे tenses which you must have understood. आपको आई होप अब सारे जो कंफ्यूजन है रिलेटेड टू tenses गलत आपके जो होंगे वो ख़त्म हो गए होंगे। लोग अक्सर क्या करते हैं, tenses के चार्ट पढ़ते हैं, उनसे कभी tenses समझ में नहीं आएँगे। tenses के रूल्स पढ़ते हैं, उनसे ज़िंदगी में भी tenses आपको कभी नहीं समझ में आएँगे। पर जिस तरीके से tenses मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताए, बहुत ही ईजी वे में और करेक्ट, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। जो चीज़ें लोग नहीं बताते हैं उन चीज़ों के बारे में मैंने यहाँ पर ज़्यादा फोकस किया। ये थे tenses. और भी अगर आपको tenses से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप ज़रूर मुझसे पूछेगा। I will definitely try to solve your problems.